Welcome back students, last class में हमने drugs के बारेंग पढ़ाता है, मतलब सूंखी के बारेंग पढ़ाता है, drought जो होता है, जिसके पानी बिल्कुल नहीं होता किसी अरिया हमें, अब हम एक और natural disaster के बारेंग पढ़ेंगे, जो water से related है, that is flood, flood क्या होता है, जब किसी अरिया में बहुत जो से बारेंग ज्यादा वारेंग है, वहाँ ज़्यादा पानी देंगे तो प्लांट इकसे ग्रोव नहीं करफाएगे इसमीज देमेज टो क्रॉप वहाँ जो क्रॉप होगी रहेगी उसको डामेज करेंगा दूसरा वहाँ जो एनिबस रहेंगे उनके प्रॉब्लम प्रॉब्लम के लिए प्रॉप होता है तो उनकी नीचे पानी गाएगा और जो लैंड था वो अपनी दर से नीचे आने के चांसस होते है इसको हम लैंड स्टाइट कहते है नैक्स्ट जो पानी बहुत जाता हेगा तो बहुत सारे एमिपल्स यूमेंस उसमें डूप जाएंगे पानी में और डूपने की वज़ए से उनकी डेथ हो जाएगी मतलब लाइफ का बहुत जादा लॉस्ता है जब क्रॉप पूरी तरह ग्रोब नहीं करेंगे यहां डामेज हो जाएगा तो वहां पर हमारा का स्क्राप बिरुकुल ही मिलेगी इसकी वज़ए से क्या हो जाएगी जो पानी के लिए नहीं मिलेगा उच्छ नहीं हम जो बहुत जाएगा पानी आजाता है तो जो हमारी में पानी वाटर की सप्लाइ की लाइन्स होती है उसमें भी पानी बुछ जाता है और बुछने की वज़ए से वहां कर पानी फ्रेश वटर मिली अम लेकर होगा सब जगे तक अन-हाईजियनी कंडिशन स्केलने की गज़ए से ना तो आपको साफ पानी मिलेगा साफ पानी निल यह बहुत सारे disease होगी, unhygienic conditions होगी, जिससे आपकी body वे बहुत सारे diseases आने के chances होते हैं, तो यह सारे problems create होती है, अगर हमारे पास क्या होगा, flood की situation होगी, means, आपने देखा, पानी कम होगा, तो भी problem create करेगा, पानी जाता होगा, तो भी more time problems create करेगा, it means, आपको proper amount of water बहना चाहिए, तो अब आपको क्या करना चाहिए, water को control होगी, आपने पूरे चाप्टर में पढ़ लिया, water की importance, क्या है, water cycle कैसे काम करता है, next, हमें ये पढ़ लिया, कि water कम होगा, तो क्या problems होगी, water जादा आएगा, तो क्या problems होगी, तो आप हमें क्या करना चाहिए, one thing that we can do, that is, the conservation of water, हमें पानी को बचाना चाहिए, हमें पानी को waste नहीं करना चाहिए, now we are going to discuss what are the different things you can do to conserve water, पानी को आप अच्छे से कैसे हिंच कर सकते हैं, उसके waste होने को कैसे रोग सकते हैं, सबसे पहले, minimum use of water, अब ये नहीं है, कि आप use ये ना करो, minimum मनलब कम से कम, अगर आप एक one bucket से बात कर सकते हो, तो आपको एकी bucket उस करना चाहिए, अब दो या चार उन्नेसरली नहीं waste करना चाहिए, next, अगर आपके घर में कोई भी टैप से को leak कर रही हो, तो आपको उसको क्या करना चाहिए, जल्दी जल्दी जो है हमारे पास number उसको बला कर उनको ठीक करना चाहिए, लेक इस टैप आपको नहीं नहीं चाहिए, अगर आ अगर करोंगे तब तक वो टैप चल रहा है, नहीं, जैसे ही आपका काम काता हुआ, आपको उसको टैप को बन करते हैं, उसके बाद आप और काम से हैं जो यूज कर सकते हैं, आप रेंड वाटर अगर बेस्टिंग जो है, वो आप कर सकते हैं, इसके बाले में आप भी आप बेस्टीन्टे हैं जचिक में और काम बेस्टू है रेसे में हृटर और की में अगर मतलती करते हैं मैं से कमा एक अगर कर दाइसे की यह वाटर नचेरा यह नहीं, कर सकते हैं इसके अलाबा भी बहुत सारे हैं यह दिसकस्ट ट्यूब ओवर्ग ठीक है अब जो मैंने आपको बता है किया है यह रेंड वाटर हार्वेस्टिंग अब इसको डिसकस करेंगे रेंड वाटर हार्वेस्टिंग का मतलब क्या है रेंड वाटर हार्वेस्टिंग बाश आरेजो के लिए हैं इसमें दो तथिके हैं हम क्या कर सकते हैं पहले हम पढ़े रूफ इसकों क्या है एक तो है रूफ टॉप सब्सक्राइब आधा सबनें तो कॉंड़ को सब्सक्राई है पहला है रूफ टॉप रेंड-वाटर हर्वेस्टिक मानतलब जो वावरे घर ह धरो के च्थों को हम ऑंडरे लगा देें जब बारिश आघीby तो क्या होगा हम ने क्या करहुआ है। ये हमारे घर है इसली क्षेटर 예हां मत्सारे पानी को जाने के लिए यहां एक फोल सब्स चोरगा हुए नीचे आपको एक Tent बनाना है, ठीके? आप Tent कैसे बनाना है? Tent को ऊपर से कवर भी करना है कि अगर Tent कवर नहीं करेंगी तो पानी में हमारे पास मॉस्किटोस होने के चांसेज़ है अब आपको देखना है कि आपका एलिया कैसा है वहाँ पानी की Shortage है या प्रॉपर अमॉंट में पानी आपको मिलता है अगर इस एरिया में पानी की Shortage है तो आप क्या करेंगे? जो हमने ये Tent बनाया है जिसके हमने इस पाइप को connect करा इसको नीचे से Cemented करतेंगे ठीके? इसको नीचे से Cemented करतेंगे इसको नीचे से Cemented करतेंगे इसको स्रिफ बना देंगे टैंको और पानी की पाइप को इसमें नीचे डादेंगे नीचे अर्फ में नीचे तक डादेंगे ताकि वह कहां चला जाए डिर्क्ली नीचे स्वाइब में चला जाए वह वेस्ट नावो जिसने जो Ground Water तेबल रिचार्ज हो जाएगा यह हमार का method है इसको हम कहते है Rain Water Harvesting कौम सा गूफ टॉप Rain Water Harvesting खीक है अब एक और method है आपने रिखा होगा कि जो रोड्स है इस तरह से रोड्स के बीच में आपको कहीं कहीं चोटे चोटे बोल्स नजर आते हैं पीक है ऐसे bath screens लगे लिए यह क्या है यह और कुछ नहीं है यह और कुछ नहीं है यह पी Rain Water Harvesting कर रोड के उकर पानी जमा होगा उसको खराब करेगा वहाँ पर unhygienic conditions प्रेवेल करें नहीं होँ पर इन सारे situations को overcome करने लिए इसना करा होगा रोड के अंदर यह ओल शोडे में डिस्स दिस्स पर और उसमें पाइप लगा कर नीचे पाइप को अट देंदर डागा होगा क्या होगा जो ऐसे ही बारिश आएगी बारिश का पानी लन डाइप निमीर जाया इसस से क्रें मोटिटों पानी अजने होगा पानी एलागा की जाया कर अददर भोटी इपले बारिश बारिशा सोटां न смотреть Force पानी का वेस्टेज ngay हीं हो तो हमें क्या को कम से कम हूद करना चीज है जहां चाहते है बहुनी है वहाँ आप में तुक है को huh